शसिथरूर जी का आज सुबह बयान आया है, उनका आज कहना है कि कांग्रेस 2024 में सरकार में नहीं आएगी। जी, भाजपा रूलिंग स्टेट 370 हटाया, उसका विरोध कौन कौन किए? Congress, JDU, RJD, CPM, CPIM, Trinamool Congress, Asaduddin Owaisi की पार्टी एआईएमआईएम, महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी। नगर में जब लाल चौक पर समापन होगा भारत जोड़ो यात्रा का, तो वहां पर राहुल गांधी तिरंगा फहराएंगे। धारा 370 लागू था तो वहां कश्मीर में आप भारतीय तिरंगा नहीं फहरा सकते थे। जब धारा 370 लागू था, आप वहां पर भारत का संविधान लागू नहीं कर सकते थे, आप वहां पर भारत का कोई भी नियम पालन नहीं कर सकते। इसको हटाया किसने? भाजपा ने। तो क्या ये कहा जाए कि राहुल गांधी भाजपा के कारण आज Jammukashmir में तिरंगा फहरा पा रहे हैं कि धारा 370 हटाई modi सरकार ने, अमित शाह सरकार ने, तो क्या राहुल गांधी वहां पर झंडा फहराएंगे? क्या कांग्रेस की सरकार आज रहती तो राहुल गांधी आज भारत जोड़ो यात्रा अगर कर, कर रहे होते तो वो Jammukashmir श्रीनगर में जाकर तिरंगा झंडा फहरा पाते? क्या वो भारत जोड़ो यात्रा केवल पंजाब तक, हिमाचल प्रदेश तक ही सीमित रह जाती? क्या वो श्रीनगर को भारत जोड़ो यात्रा में जोड़ पाते? नमस्कार, मैं अंकित शर्मा, आप देख रहे हैं Prachand News. देखिए, इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है। राहुल गांधी जो लगातार भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं पिछले तीन महीनों से, जी हाँ, तीन महीने से ज़्यादा समय बीत चुके हैं भारत जोड़ो यात्रा के, और अब भारत जोड़ो यात्रा इस महीने के आखिरी डेट तक समापन की ओर रहेगा। पंजाब में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, उसके बाद हिमाचल प्रदेश और फिर श्रीनगर, Jammukashmir. जी हाँ, देखिए, Jammukashmir का जब मैं बात करता हूँ तो विपक्षी दल या अलग-अलग पार्टियां कई तरह की सवाल खड़े करते हैं। क्यों? जब बात आती है Jammukashmir की, ध्यान से सुनिएगा, धारा 370 अधिकतर लोग भूल गए होंगे, लेकिन धारा 370 एक ऐसा मुद्दा रहा है विपक्षी दलों के लिए, मुस्लिम वोट लेने के लिए, कि वो कभी हटाए नहीं हटेगा। 5 अगस्त 2019 भारत के उस समय के और अभी भी के करंट जो होम मिनिस्टर हैं, गृह मंत्री श्री अमित शाह जी, उन्होंने धारा 370 हटाया था, जो भाजपा रूलिंग स्टेट था। भाजपा रूलिंग स्टेट 370 हटाया, उसका विरोध कौन-कौन किए? Congress, JDU, RJD, CPM, CPIM, Trinamool Congress, Asaduddin Owaisi की पार्टी एआईएमआईएम, महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी और तरह तरह की जितने भी विपक्षी दल थे उन्होंने उसका विरोध किया। लगातार इसका विरोध होता रहा। अब मैं इसको भारत जोड़ो यात्रा में ये खबर को क्यों मोड़ दे रहा हूं, क्यों मैं इसको धारा 370 से जोड़ रहा हूं, ये आप गौर करिएगा, सुनिएगा जरूर, क्योंकि सभी विपक्षी दलों को कांग्रेस ने आमंत्रित किया है। किस लिए आमंत्रित क्यों किया, मैं आपको बता दूं सुजीत कि श्रीनगर में जब लाल चौक पर समापन होगा भारत जोड़ो यात्रा का, तो वहां पर राहुल गांधी तिरंगा फहराएंगे। जी हां, जब धारा 370 लागू था तो वहां कश्मीर में आप भारतीय तिरंगा नहीं फहरा सकते थे। जब धारा 370 लागू था, आप वहां पर भारत का संविधान लागू नहीं कर सकते थे, आप वहां पर भारत का कोई भी नियम पालन नहीं कर सकते थे, आप एक ज़मीन तक नहीं खरीद सकते थे, एक नागरिक की, आम नागरिक की तरह आप Jammukashmir में नहीं चल सकते थे। इसको हटाया किसने? भाजपा ने। तो क्या ये कहा जाए कि राहुल गांधी भाजपा के कारण आज Jammukashmir में तिरंगा फहरा पा रहे हैं या फहराएंगे? सभी विपक्षी दल, ममता बनर्जी हो, सीपीएम का सीताराम येचुरी हो, या जितने डीके प्रसाद या अलग-अलग जितने नेताएं हैं, वो सभी विपक्षी दल क्या राहुल गांधी के इस आमंत्रण को स्वीकार करेंगे और श्रीनगर में जाएंगे जिन्होंने धारा 370 का विरोध किया था? क्योंकि भाजपा सीधा सवाल यही उठा रही है कि धारा 370 हटाई modi सरकार ने, अमित शाह सरकार ने, तो क्या राहुल गांधी वहां पर झंडा फहराएंगे? क्या कांग्रेस की सरकार आज रहती तो राहुल गांधी आज भारत जोड़ो यात्रा अगर कर, कर रहे होते तो वो Jammukashmir श्रीनगर में जाकर तिरंगा झंडा फहरा पाते? क्या वो भारत जोड़ो यात्रा केवल पंजाब तक, हिमाचल प्रदेश तक ही सीमित रह जाती? क्या वो श्रीनगर को भारत जोड़ो यात्रा में जोड़ पाते? नहीं। सवाल ये उठता है और ये कहीं ना कहीं एकदम जायज़ सवाल है कि राहुल गांधी भाजपा के कारण ही आज भारत जोड़ो यात्रा में Jammukashmir में तिरंगा फहरा पाए। आज के दिन की दूसरी जो सबसे बड़ी खबर और महत्वपूर्ण खबर है, मैं आपको बता दूं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शसिथरूर, जिनको शायद हमारे देश में इंग्लिश के सबसे विद्वान नेताओं में से एक गिना जाता है, नेताओं की कैटेगरी में, मैं प्रोफेसर की कैटेगरी में नहीं कर रहा हूं, लेकिन वो गुरुदेव हमारे बहुत ही as a professor, as a teacher वो बहुत ही अच्छे इंसान हैं, बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं। एज अ पॉलिटिशियन उनकी परिभाषाएं या उनके बारे में बात विचार अलग-अलग लोगों की राय हो सकती है। शसिथरूर जी का आज सुबह बयान आया है, उनका आज कहना है कि कांग्रेस 2024 में सरकार में नहीं आएगी। जी हाँ, कांग्रेस 2024 में सरकार में नहीं आएगी, ऐसा कांग्रेस नेता शसिथरूर जी का कहना है। उनका ये बयान है कि bjp 2024 में सरकार बनाएगी, लेकिन किंतु एक छोटा सा उसमें किंतु है, जानते हैं का है कि अकेले बहुमत नहीं हासिल करेगी। काहे? शायद modi जी बढ़िया बढ़िया काम नहीं किए सब जगह, तो कुछ सीट कट जाएगा, लेकिन उनकी सहयोगी दलों की वजह से बहुमत हासिल आ जाएगा, सरकार बन जाएगी, ऐसा शसिथरूर जी का बयान है। इस पर कांग्रेस का अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं आया है। शसिथरूर माफ़ी भी नहीं मांग रहे हैं, कांग्रेस का कोई एक्शन भी नहीं हुआ है। क्या डर है शसिथरूर से कांग्रेस को? क्या बातें हैं, समझने और सोचने की चीज़ है। शसिथरूर जी का ये बयान कांग्रेस के जो जी ट्वेंटी जो मेंबर्स होते हैं खास, उनमें शसिथरूर आते हैं, जहां कोर कमेटी जिसको कहा जाता है, उस कोर कमेटी में शसिथरूर के डिसीजंस होते हैं एक बड़े ही उच्च लेवल पर, और उस उच्च नेता का ये बयान कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का मनोबल कहीं ना कहीं तो डाउन करेगी ही करेगी। तो देखने वाली ये बात होगी कि क्या शसिथरूर अपने बयान को पलटेंगे या फिर वो कायम रहेंगे। ऐसी तमाम वीडियो के लिए बने रहिए और रोज़ का जितना खबर रहेगा आपको लगातार Prachand News देला, देता रहेगा daily Updates के माध्यम से। हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो हमें सपोर्ट करिए, हम लगातार निष्पक्ष खबरों को आपके मोबाइल फ़ोन्स तक, आपके सोशल मीडिया के हिसाब से आपके पास लाते रहते हैं। ऐसे तमाम वीडियो के लिए बने रहिए मेरे साथ। मैं अंकित शर्मा, Prachand News. धन्यवाद।